नमस्कार सातियों पालिटेग्निक पार साला में आप सभी के स्वागत हैं सेकंड समेस्टर में बेसिक इलेक्टिकल इंगेनिंग आपको पढ़ाया जाएगा ठीक है जिसमें सबसे पहला चैक्टर मैं इलेक्ट्रो मैगनेटिक इंडेक्शन आपको क्या करूंगा पढ़ाऊं मैगनेटिक फेल्ड क्या होता है देखिए एक चीज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि पहले जो पुराना स्लेवस था वो इलेक्ट्रो मैगनेटिक इंडेक्शन में बहुत सारा टापिक था लेकिन अब के स्लेवस में काफी ज्यादा कम कंटेंट है और पहले के स्लेवस में बहुत ज्यादा कंटेंट थे ठीक है तो क्या क्या था क्या क्या नहीं था हो सब पढ़ाते वक्त मैं डिस्कुसन करूंगा ठीक है जो कि आपको जरूरी रहेगा वो पढ़ना पीछे का पर टापिक जो इसमें नहीं दिया गया है आपके स्लेवस में उसको भी पढ़ना जरूरी रहेगा मैं उसको बता दूंगा और आप लोग उसको पढ़ लिजेगा ठीक है तो यहां पर मैगनेटिक फील्ड की बात करेंगे तो मैगनेटिक फील्ड क्या होता है तो जैसे किसी चुम्बक के चारोर का वाच्छेत्र जिसमें किसी चुम्बकी सुई पर कोई ब मतलब है कि अगर किसी मैगनेट के चारोर चुम्बकी छेत्र होगा तो जब मैगनेटिक नीडिल मैगनेटिक नीडिल या चुम्बकी सुई को जब वहां पर ले जाएंगे तो उस पर एक बलागूड वर्क करेंगा जिसकी वज़े से घूम करके एक निश्चित दिसा में ठ पड़े होंगे उसके बाद जो है इंटरमीडियर जो किया हो भी पड़ा होगा यह चीज़ तो आप जानते हैं ठीक है तो इसको बहुत ज्यादा समझाने की जरूबत हमको नहीं है तो यह आपका मैगनेटिक फिल का क्या होता है डिफनीशन होता है ठीक है तो चुम्बकी स करेंगे हैं तो यह जो कोई करो सबती को यह कोॉलआ यहां यहांपर ल को हम यहां पर लाएंगों ठीक है, कि यहां पर यहां पर कोई फोर्स वर्क करेंगा नहीं करेंगा लेकिन जब इस ही चुम्बकी से यहां पर लाएंगे यहां पर इस चुम्ब की सुई को हम क्या करेंगे लाएंगे तो इस पर एक फोर्ष घृत्वंड़ जीक करेंगा जो है magnetic field का पता लगाते हैं कि कहा integrated field है कितने area में magnetic field है कितनी दूर तक है ठीक है ये सारी चीज़ें इसके माद्वन से क्या की जा सकती है फता लगाई जा सकती है तो ये magnetic field का definition नहीं है यहां अपसे लिखा गया है कि किसी magnetic needle पर एक तो बलागूड हरोपित होता है जिसके कारण वह घ्भूम करके एक निश्चित दिशा में क्या होती है ठाड़ती है magnetic field कहलाता है ठीक है अब magnetic line up force अगर magnetic field है तो उसमें यह बताया दा रहा तो ऊसका एक magnetic field होगा उसके चारो तरफ का कोई magnetic field होगा तो जैसे माली जैGU utilizar अभी हमारा magnetic field है ये magnetic field है ठीक है अभी जो line घीचा गया है । ये line हमको दिखाई नहीं देता है ठीक है line दिखाई नहीं देता है तो इसमें क्या होगा होता है कि मैं बसके वल आपको समझाना चाहता हूं माल लिजे हमारा यह कोई एरिया है मैं अपना बना दे रहा हूं अपने से ठीक है यह कोई ऐसे एरिया है कोई इसके अंदर प्रमाइग्येक फीड युद्ध और दिख्याई नहीं दे रही तो अगर इस मैगनेटीक फिलड में एस छेत्र में अगर हम कोई यूनिट नार्थ पोल रख दें हैं इसी के तो इसी प्रकार अगर हम कोई चुम्बक लेते हैं तो चुम्बक के चारोड़ होता है जैसे यहां पर अगर हम यूनिट नार्थ पॉल रखेंगे उनिट नार्थ प्रेंगी चुनれて है तो लट उकिन और हम पूर यहां पर तो कोई फोरक का नहीं करेगा लेकिन जब हम नऌर्थ प्रेंगे तो इस पर उक करेगा क्योंकि हम तो यहां पर दिखा दिये हैं कि हां यहां पर हमारा magnetic field की lines है तो जब इस पर हमारा क्या होगा force work करेगा तो यह इसी दिशा में क्या करेगा यह इसी दिशा में ऐसे गती करेगा ठीक है इसी दिशा में ऐसे क्या करेगा गती करेगा वहां और उसी डारेक्शन में गती करेगा समझ में तो हलाक यह दिखाई तो नहीं देता है लेकिन जैसे ही नार्थपोल मैगनेटिक फील्ड के प्रभाव में आएगा तो यह मोशन करने लगेगा क्योंकि उस पर एक फोर्स क्या करेगा वर्क करेगा तो यह जहां जहां मोशन कर रहा है ना अगर एक उसी के साथ काल्पनिक रेखा खेच खीच दे जाए तो उसी काल्पनिक रेखा को जो है हम चुम मं वकी बड लिखाओ कि डिफशन में समझना काफी होगा ठीक है तो वहींज़ recent में यहां पर लिखा भी गया है कि मैगनेटिक लाइन आफ फोस मैं मैं बात करूं तो इसके डिफनीशनmittel हलंक इभी हमने समझा तो इसके डुआ डिफनीशन भी मैं बता दे रहा कि किसी मैगनेट के चार और का वा छेतर जिसमें चुम्बकी प्रभाव का अनुभव किया जा सकता है तो वह हमारा चुम्बकी छेतर होता है ठीक है कोई चुम्बकी चुम्बकी प्रभाव क्या हो सकता है डिपल्सन हो सकता है कोई बलागूर उस पर क्या करेगा वर्क करेगा तो motion करेगा जयसा कि या भी चुम्बकी छेत्र था, तो यह चुम्बकी प्रभाव हो गया, ठीक है, तो चुम्बकी छेत्र कहलाता है, तो जब किसी चुम्बकी छेत्र में unit north pole रखा जाता है, unit north pole, इकाई north pole, हलाकि एक north pole केवल होने का कोई अस्तित्व नहीं होता है, लेकिन define इसे ही किया जाता है ठीक है यूनिट नार्थ फोल रखा जाता है तो इस यूनिट पोल पर एक बल कार करता है इस बल की कारण यह यूनिट पोल गती करता है तो गती करने के लिए यह जिस पाथ का अनुसरण करता है इस पर कालपनिक रेखाएं खीचने पर यह पाथ वक्र के रूप में प्राप्थ होता है तो इन वक्र रेखाओं को मैगनेटिक लाइन आफ फोर्स के नाम से क्या किया जाता है जाना जाता है मतलब यूनिट नार्थ पूल जहां जहां गती करेगा जिस पाथ का अनुसरण करके वो गती कर रहा है उसी पाथ पर जो है अगर हमें एक कालपनिगरेखा खेंच दें तो हमें वक्र के आकार की दिखाई देगी और उसी को हम क्या बोलेगे चुंसुमक की बल्यन को Obrig यह चीज जह यह सतरीके से आप इससे क्या कर सकते हैं डिफाइन कर सकते हैं ठीक है यह अग्च्वल डिफनीशन है इसका और अगर गुण की बात की जाए तो चुम्बकी बल देखाओं में क्या गुण होता है तो चुम्बकी बल देखाएं मेगनेटिक लाइना फोर्स कभी एक दूसरे को काटती नहीं है ठीक है जैसे हमारे पास कोई नार्थ क्या कते हैं एक नार्थ है और क्या है साउथ है तो थोड़ा मैं फीगर बड़ा बनाता हूं तो फीगर अगर मैं बड़ा बनाओंगा तो कुछ इस तरीके से आप समझेंगे अच्छे तरीके से जैसे यह साउथ पोल हो गया और यह क्या हो गया नार्थ पोल हो गया ठीक है तो ऐसे फीगर बनेगा तो ज्याद अच्छे रहेगा ठीक है अब ध्यान से देखिए इधर से नार्थ निकल ला तो इधर मैगनेटिक फिल की दिशा इधर होगी इधर होगी इधर होगी तो इ से कैसे पफाद चाला यू नार्थ पोल रखने से पता च्छला ठीक है तो यह जो लाइन कहीं और काल्पनिक लाइन यह सब होंको दिखाई से कि कि रहा होगद ना दो जैसे हमारे पास कोई अगर मैगनेट है ठीक है ऐसे मैगनेट है एक बड़ा सा मैगनेट बना रहा है तक कि आपको समझ में आ जाए जैसे कि फीगर जो है पीछे आपको बना कर दिखाया गया है यह साउथ है और क्या है नार्थ है ठीक है इसमें जो है इस मैगनेटिक लाइन फोर्स हो गया इस तरीके से तो यह हमारे देखे नार्थ से मैगनेटिक लाइन फोर्स निकलती है और साउथ में क्या करती है एंटर करती है ठीक है तो इनके बीच में ये कभी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, एक दूसरे को कभी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, एक दूसरे को कारती नहीं है, तो इसके बारे में थोड़ा पॉइंट हमें को क्या करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, ठीक हैं? चुम्बकी बल रेखाएं, कभी एक दूसरे को काटती नहीं है काटती नहीं है, यह वक्र के फार्म में होती है, यह वक्र के फार्म में होती है, ठीक है, वक्र के फार्म में होती है, तो यह चीज कमपेटीशन में पूछा जाता है, तो इस वज़ा से मैं आपको बता रहा हूं, मेगनेटिक फिल्ड की जो दिशा होती है, मेगनेटिक फिल्ड की दिशा, दिशा बाहर में, बाहर में नार्थ से साउध, नार्थ से साउध होती है, तथा अंदर में साउध से अंदर में साउध से नार्थ होती है, अंदर में साउध से क्या होती है, नार्थ होती है, ति ये पॉइंट भी क्या करना है, लिखना है, ठीक है, इसको मैं मीटा दे रहा है, और मैगनेटिक लाइन आफ फोर्स, तो, क्लोज्ड कर्व, के फॉर्म में होती है, ठीक है, ये चीज़ है, तो, ये मैगनेटिक फिल्ड का क्या हो गया, डिफनीशन हो गया, और मैगनेटिक फिल्ड लाइन्स के बारे में, तकि पहले मैगनेट योगनेट पढ़ाया जाता था, मैगनेट क्या होता है, कितने टाइप का होता है, एक आपका पर्मानेंट मैगनेट होता है, एक टेमपरेरी मैगनेट होता है, तेमपरेरी मैगनेट कितना होता है, कहां पर यूज किया जाता है, वो सारी चीज़े आपको बताई जाते हैं, लेकिन हैं, इसकी कुछ पॉइंट के बारे मैं आपको बता दिया जाएगा, हलाकि वो चीज़ स्लेबस में नहीं दिया है, तो उसके बारे में ज़्यादा डिस्कस हम नहीं करेंगे, और सटेट का एक्सपेरिमेंट ये जानना जरूरी है, और सटेट का एक्सपेरिमेंट क्या कहता है, इसके बारे में थोड़ा देखेंगे, अब यहीं से इंपोर्टन टापिक आपका क्या हो जाता है, चालू जाता है, और सटेट के एक्सपेरिमेंट के अनसार, जब किसी conductor में जो conductor होता है चालक होता है उसमें जब current प्रवाहित किया जाता है तो उसके चारोर चुम्बकी छेत्र का क्या हो जाता है निर्माण हो जाता है ठीक है और state ने एक relation बताया था कि current का relation जो है किसी conductor में magnetic field से होता है है कि अगर हम किसी current को conductor में प्रवाहित करते हैं तो उसके चारों और जो है वक्रकार आकार में हमारा magnetic line of force create होता है जो एक magnetic field produce करता है ठीक है और state के नियम के अनुसार अब इनके नियम के अनुसार जैसे माल लीजिए हमारे पास कोई conductor है से हो यह हमारे पास क्या है आपका कोई कंड़क्टर है प्लस है और मैनस है हो यह हो गया कित क्या हो गया कट कर और यह हमारा कंड़क्टर है औरwdsis है और हमारा बैटरी है तो यहां पर हम कोई चुम्ब की सुई रखते हैं ठीक है चुम्ब की सुई कि चुम्ब की सुई ठीक है मारा चुम्ब की सुई होगा तो अब इसी के नीचे अगर हम चुम्ब की सुई क्या करते हैं रखते हैं तो अग जैसे हम स्विच को आन करते हैं तो इस कंड़क्टर में जो है करेंट हमारी क्या करती है फ्लो करती है तो करेंट जब फ्लो करती है तो इसमें magnetic field produce हो जाता है तो जैसे ही इसमें magnetic field produce होगा conductor में न यह चुम्ब की सुई पर एक बल work करेगा उस बल की दिशा में ही यह क्या करेगा घूम जाएगा बला घून की दिशा में ही क्या कर जाएगा घूम जाएगा तो यह कैसे पता चला यह कैसे पता चला जब conductor में हमने current प्रवाहित किया जब current हमने क्या कर दिया zero कर दिया तो इसमें deflection नहीं हो रहा था यह जो चुम्बकी सुई है इसमें किसी प्रकार का कोई भी deflection नहीं हो रहा था ठीक है ऐसे है माल लेजिए ऐसे किसी चीज़ पर है हमारा चुम्बकी सुई तो current हमने जब प्रवाहित किया तो हमने देखा कि चुम्बकी सुई में क्या हुआ बलागोड वर्क किया जिसकी वज़े से वो deflection हो गया और एक निश्चित दिशा में जा करके वो ठार गया ठीक है अगर हम current की दिशा को क्या करते हैं प्रवाहित करते हैं current की दिशा को चेंज कर देते हैं current की दिशा को हम क्या कर दे चेंज कर दे इधर आपका पास्ट्व हो गया इधर आपका क्या हो गया निगेट्व हो गया तो current की दिशा चेंज करने से भी यह पाया गया कि एक दिशा चेंज करते हैं तो दिवलेक्छन का डार्एक्ठन है वह भी च्नलें वज St दृम जाता है अभी के माध्यम से इस तो हमारा क्या होता है उसके चारो उसके चॉंबँबकी छ्एत्र क्या होता है प्रोडेस होता है तो हलाकि इसके बारे में बहुत ज्यादा फीगर बनाने की हमको जरूवत नहीं है बस सिर्फ यह जानना है कि और स्टेट के अनुसार जो है जब किसी कंड़क्टर में करेंट प्रवाहित करते हैं तो उसके चार ओर चुम्ब की छेतर का क्या हो जाता है निर्माण हो जाता है इसके बारे में थोड़ा लिख लेते हैं इनके अनुसार जब किसी कंड़क्टर में इलेक्ट्रिक करेंट फ्लो होती है फ्लो होती है तो उसके चारो ओर चारो ओर एक उसके चारो ओर एक मैगनेटिक फेल्ड मैगनेटिक फेल्ड प्रोड्यूस होता है मैगनेटिक फेल्ड प्रोड्यूस होता है ठीक है उसके चारो ओर एक मैगनेटिक फेल्ड प्रोड्यूस होता है और यदि कंडक्टर में करेंट की दिशा चेंज कर दिया जाए तो मैगनेटिक फिल्ड की भी दिशा चेंज हो जाती है की भी दिशा चेंज हो जाती है मैगनेटिक फिल्ड की भी दिशा क्या हो जाती है चेंज हो जाती है ठीक है अब देखिए मैगनेटिक फिल की दिशा चेंज हो जाती है कैसे चेंज हो जाती है चुम्ब की सुई के माध्ध्यम से उन्हों क्या किया पता किया ठीक है अब जैसे माल लेजे कि अगर मैं फिगर बनाओं तो कुछ इस तरीके का फिगर होगा है कि भूप है मैं पूरा डेफेलेक्शन पूरा फिगर मैंने रहा हूं और पूरा थियोरी भी मैंने लिखा रहा केवल बस आप इतना ही जान लिजे कोई दिक्कत की बात नहीं है इनके निये में बस केवल इतना ही जानना है कि किसी कंड़क्टर में हमेशा क्या होता है आपका करेंट फ्लो कराने पर उसके चारोन मैगनेटिक फिल्ड का क्या होता है निर्माड होता है और करेंट की दिशा अगर हम चेंज करते हैं अगर करेंट की दिशा हम चेंज करते हैं तो वह मैगनेटिक फिल की दिशा भी क्या हो जाती है चेंज हो जाती है यह बात कि यह बात कि चुम्बकी सुई की दिशा चेंज मैगनेटिक फिल की दिशा चेंज हो जाती है और यह चुम्बकी सुई के द्वारा पता चला यह चुम्बकी चुम्बकी सुई के द्वारा क्या हुआ पता थेक है तो आज का लास यही तक बस इसमें कि वल यह रिलेशन बताना था आज चीज और आपको जानना है कि अगर मुविंग चार्ज है तो कंड़क्तर में तो मुविंग चार्ज के कारण ही जो है हमारा होगा तो मुविंग चार्ज के कारण मैगनेटिक फिल्ड प्रोडियूस होता है मूविंग चार्ज फिरी इलेक्ट्रोन के कारण फिरी इलेक्ट्रोन के कारण कारण कंड़क्टर में कंड़क्टर में मैगनेटिक फिरी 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 फि है तो उसकी वज़े से नहीं होगा ठीक है कंड़क्टर में होगा तब की बात की जा रही है और अगर इस्टाइटिक चार्ज है इस्थिर चार्ज कि इस्थिर चार्ज के कारण हमेशा एक इलेक्ट्रिक फिल्ड फिल्ड प्रोड्यूस होता है अगर गत्सील चार्ज है तो मैग्नेटिक फिल्ड क्या होगा प्रोड्यूस होगा और इलेक्ट्रिक फिल्ड और मैग्नेटिक फिल्ड ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं ठीक है एलेक्ट्रिक फिल्ड और मैग्नेटिक फिल्ड ये दोनों एक दूसरे के क् हैं तो आज के लेक्चर में क्यों इतना ही मैं आपको बताऊंगा ठीक है धन्यवाद